हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Nishi singh और स्वागत है आप सभी का DeLiCiOuS Kitchen Diaries में। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ pressure cooker में चिकन बनाने की रेसिपी, जो बहुत जल्दी बन जाती है और बहुत ही टेस्टी बनती है। तो आप इस रेसिपी को पूरा ज़रूर देखें और वीडियो अच्छे लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, जिसके लिए मैंने पहले pressure cooker को गर्म कर लिया था और अब मैंने उसमें पाँच से छः टेबल स्पून सरसों का तेल ऐड किया है। गैस हमारा लो टू मीडियम फ्लेम पे है। तेल के गर्म हो जाने के बाद मैं ऐड करूंगी इसमें कुछ खड़े गरम मसाले, जिसे मैं स्क्रीन पे मेंशन कर दूंगी, तो आप उसे वहां से पढ़ लेना। यहाँ पे मैं इसमें डालने जा रही हूँ पाँच सूखी लाल मिर्च। उसके बाद मैंने इसमें एक टेबल स्पून जीरा ऐड किया है और जीरा को मैंने चटकने दिया। उसके बाद मैंने चार बड़े प्याज को रफली चॉप करके रख लिया था और उसे मैंने इसमें ऐड कर दिया है। मैं इसे चला करके तेल में मिला लूँगी। अब मैं गैस को मीडियम टू हाई फ्लेम पे करूँगी और प्याज को भूनूंगी। तो आप भी बिल्कुल इसी तरीके से चला करके प्याज को भुने ताकि हमारे प्याज बिल्कुल अच्छे से टूट जाए और गल जाए। लगभग पाँच से छः मिनट के बाद हमारा प्याज रेडी हो चुका है। मैंने प्याज को हल्का ब्राउन होने तक भुना था। अब मैं इसमें सारे चिकन्स को ऐड कर दूंगी। तो आप गैस को अभी लो फ्लेम पे करके सारे चिकन्स को ऐड कर दें ताकि हमारा प्याज सटे ना। उसके बाद आप इस तरीके से चला करके इसे मिक्स करें। आप इसे ज़्यादा ना चलाएं क्योंकि चिकन के पीसेस टूटने नहीं चाहिए। जैसे मैं इसे साइड से चला रही हूँ, बिल्कुल आप भी उसे इसी तरीके से चलाएं और कभी-कभी इसे बीच से भी चला दें। मैंने इसे सात से आठ मिनट तक बिल्कुल इसी तरीके से भून लिया था। आप चाहो तो इसे थोड़ा कम भी भून सकते हो। यहाँ पे मैंने इसमें दो चम्मच कुची हुई लहसुन को डाला है और मैंने इसे चला करके मिला लिया है। अब मैं इसमें मसाले ऐड करूंगी। तो मैंने दो चम्मच धनिया का पाउडर, दो चम्मच लाल मिर्च का पाउडर इसमें ऐड कर लिया है और एक चम्मच हल्दी का पाउडर। यहाँ पे मैं अपने स्वाद के अनुसार नमक ऐड करूंगी और अब इसे चला करके चिकन में अच्छे से मिला लूंगी। गैस को मैंने लो फ्लेम पे रखा है। यहाँ पे लगभग आधी चम्मच यहाँ पे मैंने इसमें कश्मीरी मिर्च को ऐड कर लिया है और अब मैं यहाँ पे एक कप पानी ऐड करूंगी। मैंने गर्म पानी इसमें ऐड किया है। आप भी इसमें यहाँ पे गर्म पानी का इस्तेमाल करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। गैस को लो टू मीडियम फ्लेम पे रख के मैं इन मसालों को भूनूंगी और मैं इन्हें तब तक भूनूंगी जब तक मसाले सटने ना लगे। दो से तीन मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पे भुनने के बाद यहाँ पे मैं इसमें एक रफली चॉप टमाटर ऐड कर रही हूँ। आप ध्यान रखें कि अभी मसाले पूरे अच्छे से नहीं भुने हैं, इसलिए हम इसमें टमाटर ऐड कर रहे हैं। अब टमाटर को डालने के बाद हम इसे चला करके मिलाएंगे और इसे भूनेंगे जब तक मसाले हमारे सटे ना। अब तीन से चार मिनट तक लो फ्लेम पे भुनने के बाद ये मसाले सटने लगे हैं। इसका मतलब ये है कि ये मसाले एकदम अच्छे से भुन चुके हैं। और अब यहाँ पे मैंने इसमें लगभग दो कप पानी को ऐड किया है। आपको जितनी ग्रेवी चाहिए आप उतना पानी ऐड कर लेना और मैंने गर्म पानी का इस्तेमाल किया है। अब मैं पानी को डालने के बाद इसे चला करके मिलाऊंगी और इसमें उबाल आने का वेट करूंगी। उसके बाद मैं इसमें एक चम्मच गरम मसाला डालूंगी और कुकर का ढक्कन लगा दूंगी।
और मैंने मीडियम फ्लेम पे इसमें एक सीटी लगाया और उसके बाद मैंने इसकी सीटी निकलने का इंतज़ार किया। उसके बाद ये देख सकते हैं कि ये अच्छे से रेडी हो चुके हैं, लेकिन अभी इसमें कुछ डालना बाकी है। तो यहाँ पे मैं इसमें धनिया का पत्ता डाल रही हूँ। आप चाहो तो इस स्टेप को स्किप भी कर सकते हो। अब धनिया का पत्ता डालने के बाद मैं इसे ढक करके और पाँच मिनट के लिए छोड़ दूँगी। और आप स्क्रीन पे देख सकते हो कि ये कितना टेस्टी दिख रहा है और ये जैसा दिख रहा है वो उससे ज़्यादा खाने में टेस्टी था। तो आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें। ये बहुत ही इजी रेसिपी है और आप लोग को इसको बनाने में ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेगी। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को शेयर करो और नीचे कमेंट ज़रूर करो। Thanks for watching guys.